हर्याना के मुख्य मंतरी मनोहर लाल खटर द्वारा अपने करनाल के दोरे के दोरान भाजपा के नेताएंवं भाजपा की टिकट पर MC का इस बार चुनाव लड़ चुके गुरुपीत भिंडर के निवास पर एक जन सबा को संबोधित किया गया यहाँ पहुंचने पर भाजपा के कारे करताओं द्वारा मुख्य मंतरी मनोहर लाल खटर का सिरोपा भेट कर समान किया गया इस अवसर पर गुर्पीत भिंडर द्वारा मुख्य मंत्री को गुरु नानक देव जी का बड़ा चितर दे कर एवं पगड़ी पहना कर मुख्य मंत्री जी का स्वागत किया गया इस अवसर पर गुर्द्वारा जीटी रोड सेक्टर छेंगे बाबा जोगा सिंग जी महाराज गुर्द्वारा नंद नगर सेक्टर छेंगे पीछे बाबा कश्मीरा सिंग जी एवं ब्रहम कुमारिस या इस साद्वियों को भी सिरोंपा भेट कर समानित किया गया इस मोके पर मुख्य मंतरी मनोहर लाल खटर ने जनसभा को संबोधित करते हुए इतनी बड़ी संख्या में लोगों के पहुँचने पर धन्यवाद किया और अगामी विधानसभा चुनाओं के लिए तयार रहने के लिए भी आवान किया उन्होंने कहा कि वातावरन भाजपा के पक्ष में है प्रंतु कारे करताओं को मेहनत करनी पड़ेगी और बूत स्तर पर वाड स्तर पर सरकार की नितियों को कहुचा कर आने वाले विधानसभा चुनाओं में भाजपा के पक्ष में वोट डलवाने का कार्य करना है उन्होंने कारे करताओं से कहा कि वह करनाल से विधायक है प्रंतु पूरा परदेश देखने के लिए उनको यहाँ पर कम समय देना पड़ा प्रंतु यहाँ के स्थानिय नेता आपके मद्दे रहकर आपके कारे करते रही है उन्होंने कहा कि जो भी कारे अधूरी रह चुके हैं उनको जल से जल पूरा किया जाएगा इस मोके पर मुखे मंतरी के OSG अमनेंदर सिंग जीला ध्यक्ष जग मोहन अनंद करनाल की मेर रेनुबाला गुपता भाशपा नेता अशोक सुकिजा भाशपा नेतरी सीमा सुनीर कोयल सहीत बड़ी संख्या में भाशपा के कारे करता मोजूद रहे जब आप लोगों के बीच में शोटे बड़े ग्रुप्स में मिलना हुआ आप लोगों ने प्यार दिया आशिरवास दिया और मुझे यहां का विधाय बनाया बात में हर्याना के नातरी जिन्दा पार्टी को जो पहुपत मिला तो सब विधायकों ने और पार्टी का जो नेतरत को है उन्होंने मिलकर के हमको हर्याना के मुझे मंत्री का दाईत हो देती है एक तरफ तो आपको सब को लगरावजा चलिए हमारे शहर का विदायक ये मुख्षमंद्री बन गया लेकिन मुझे कभी कभी दूज़ा होती थी ये विदायक के नात पर जितना समय आप से मिलने जुलने का चाहिए उतना समय बेल नहीं पाता क्योंकि उस जिमारी के साथ फिर पूरे हर्याना में गुमना फिरता तो यहां चाहते हुए भी कभी पंगराद्र में कभी महिने में एक अदबार आना होता थी लेकिन फिर भी पाट्नी के हमारे कारगरता पार्शाद नेता मेर जो अपिक्षा मैंने इंसे कीती कि करनाल की जनता की जो भी कोई तकलिफे हैं जो कोई दिमांड है विकास की बात है महले की करोनी की सेक्टर की छोटे बड़े सब काम जो जानकारी मिले सब वहाँ अगर निकम के हैं तो वहाँ कराईए और अगर प्रदेश सरकार के तो हम्मारे बात बेजी अब सारे काम कराएंगे और मैं इस बात की संतुष्टी है मुझे कि करनाल की जनता ने जो कुछ बताया वो प्राया प्राया सब काम होए अब ये भी हो सकता है कोई रह गया जिसे करते हैं बीज काम बताया उननिस हो गए एक भी रह गया जिसे ने अलोज़ना करनी है जो भृती है वो किसकी बात करेगा? वो एक की करेगा उननिस की नहीं करेगा और जो पॉद्निव आत्मी है वो कहएगा देखो उननिस को हो गए तो मैं समझता हूँ, यहां जो पुद्ध नागरिक बैठे हैं, यह सारे पाकिजुता पार्टी के जार के समर्थ तक जरूर उन एक बात का भी घान दखेंगे, जो नहीं हुआ, लेकिन उननीस का भी जरूर घान दखेंगे, जो हो गए, ताके विरोध्यों को अलको जरूर प इस बताएं, एक रग्या तो बुद्ध आगा, कोई दस्दिर में होने वाला होगा, दस्दिर में होगा, महिने में होगा, लंबा समय होड़ा लगना होगा, तो अगली तर्म में होगा, आतरी विरोशा तो है ना अपने को कि अगली तर्म में हम काम करने के लाइक फिर से ब फिर से ये चुनाव का अवसर आएगा अक्यूबर 15 के आसपास बोलिन होगी एक तो तरीका ये है कि जैसे पिछले चुनाव में लगातार में या समय लगाया चोटी बड़ी सभाव में लोगों के साथ मिलना जुना हुआ महिना बर या लग जया और एक ये है कि अगली बार फिर से अच्छी हमारी सरकार आये और जो 75 प्लस का एक टार्गेट रखा है उसको पूरा करने के लिए मैं पूरे हर्याना भर में घूम के आऊ अब काम को एक ही होगा इसकी सरकार के समय हमको संतुष्टी होई हमने एक रिकॉर्ड बढा है और इस रिकॉर्ड में करनाल लोकसभा देश वर के अंदर सबसे ज़्यादा जीतने वाले जो मार्जन वाली सीटे थी इसमें जबाने जीते च्छे लाग जपन अजार बोड से के मार्जन से बोड तो उपको मिला साढ़े आठ लाग नौला लिकिन जो मार्जन है यानि हमारे और कॉंग्रेस के बीच में जो अंतर उचेला च्छपन अजार करा है मुझे भी अकिन नहीं था किसा ब्रवात है आपके क्यों प्रताब करके दिखाया है उसी प्रकार का प्रताब करनाल विदान सबाग का जब चुनाव हो उस समय भी करके हम को देखाना है और इसके लिए जन जाकर में करना है लगातार काम करना है कई बार अपी उत्साव या अपी विश्वास जो हो जाता है और कॉन फड़ेस को कहते है जिला याने का खत्रा होता है कि ठीक जी अब जीतन को जाएंगे लेकिन ये अगर मन में आ गया तो हमने एक कहानी सुनी है ना कि एक संत जी ने कहा कि भी गाओं का हर परिवास एक लोटा दूद का लेके आएगा और इस कुन्ड में डालेगा दूद ख्रीद रूद पड़ेगी लंगर लगाना होगा जो भी कुछ करना होगा तो सब लोगों ने सोचा कि कुन्ड तो भरी जाना है सब लोगों ने दूद लाना है मैं अगर दूद की बजाए पाणी का लोटा भी डाला तो जो क्या पता लगेगा और ये बास इतनी फैल गई, क्योंकि कही बार नद भी पताई जाए, तो ऐसा जो गलत विजार होता है, वो कही बार इंडक्शन से भी आ जाता है, एक में आज दूसरे में आगा, दूसरे में आ गया, और गाओं के दिकाश लोगों ने वही बाद सोच ली, शाम के समय, रात के समय दूद डालते रहे, और सुबह उठकर के देखा, तो उसमें दूद, गम, पाणी जाता है, तो ऐसा कि एक बार मन में विकार अगरा जाता है, तो डिलाई का किना प्रण्याम दुष्परिणाम होता है, हमारा मन मद्बूत होकर के हमने अच्छे मार्जिन से, सम लोगों को गोट ड जालने के लिए बाताओन बनाना पड़ेगा, बाताओन अच्छा है, लिकिन उसको समको गोट मशीन तक ले जाकर, हशीन में दलवाकर, जब तक यह स्थिती निलाएं के तब तक जैसा परिणाम जहते में सा आएगा नहीं, हम लोगों ने हरेना तरकार में बहुत काम किये ह जाहे वुविकास के काम है, जाहे विवस्ता परिवर्तत के काम है, लोगों की जीवन शली उसको असान बराया है, वरना छोट छोटे काम के लिए लोग पठकते रह देते